और मेरे भाई क्या हाल है? तो यार अगेन आ चुके एक और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में वापस। आई होप आप और आपकी फैमिली काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे और आप भी अपनी लाइफ में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे होगे। बात करें वीडियो की तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक मिशन की वीडियो, एक अचीवमेंट की वीडियो आप सभी के लिए लेके आया हूँ। आपका टाइम बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करूँगा क्योंकि मुझे आपके टाइम की प्रॉपर वैल्यू पता है, तो आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करूंगा और श्योरिटी के साथ मैं आपको हर चीज़ बताने की कोशिश करूंगा इस एक वीडियो के अंदर, ताकि आपको किसी और वीडियो पे किसी और की वीडियोस को जाके देखना ना पड़े और आपको वहाँ भी टाइम स्पेंड ना करना पड़े। मैं पूरी डिटेल बताने वाला हूँ कि टाइटल क्या है, हम अचीवमेंट की बात करेंगे, सिस्टमेटिक वे में बात करेंगे, क्राइटेरिया क्या होती है, सोलो में कर सकते हैं, डुओ में कर सकते हैं, स्क्वाड में करना है, रैंकिंग की बात करेंगे, सर्वर की बात करेंगे, मैप के बारे में बात करेंगे, कौन सा मैप सबसे बेस्ट हो सकता है, एंड देन फाइनली हम बात करेंगे टिप्स के बारे में जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको हेल्प करने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बस आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना एंड मेक श्योर अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करना और वीडियो को तभी लाइक करना जब आपको वीडियो इन्फॉर्मेशनल लगे और आपके काम में आ सके। वैसे वीडियो को लाइक मत करना। चलिए वीडियो की बात करते हैं और वीडियो में आगे बढ़ के सारी चीज़ आपको बताता हूँ। देखो वीडियो को तो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना कि वीडियो एज यूजुअल हमारी चलती रहेगी। मैं आपको वॉइस ओवर के रूप में सारी इन्फॉर्मेशन देते रहूँगा, आपको डिटेल्स बताते रहूँगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मिशन कौन सा है, अचीवमेंट कौन सा है। सबसे पहले बात करते हैं इसी चीज़ के बारे में। दोस्तों ये है चिकन मास्टर का टाइटल। आज की इस वीडियो में हम चिकन मास्टर का टाइटल का क्राइटेरिया कंप्लीट करने जा रहे हैं। चिकन मास्टर का अचीवमेंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर बहुत सारे मिशंस आ जाते हैं। लाइक आप एआर से आपको एनिमी को, लास्ट एनिमी को मारना होता है, देन बात करें तो स्नाइपर से मारना होता है, थ्रोएबल से मारना होता है, शॉटगन से मारना होता है, लाइट मशीन गन से मारना होता है, पिस्टल से मारना होता है, क्रॉसबो से मारना होता है, देन व्हीकल से मारना होता है। तो इसके अंदर बहुत सारे मिशंस आते हैं। तो मैं आपको एक वीडियो के अंदर सारी चीज़ें नहीं बता पाऊंगा। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे किस तरीके से हमको व्हीकल का इस्तेमाल करके एनिमी को मारना है। बाकी मैंने पूरी सीरीज बना रखी है तो आप मेरे चैनल पर जाके वो भी देख सकते हो, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि व्हीकल का इस्तेमाल करके लास्ट एनिमी को कैसे मारना है, क्योंकि व्हीकल से मारना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो इस तरीके से आपको क्या करना होगा सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। अब बात करते हैं दोस्तों, सोलो में करना है, डुओ में करना है, स्क्वाड में करना है, किस में करना है। तो देखो ये आपको सोलो में ही कंप्लीट करना होगा। सोलो सबसे बेस्ट है और सोलो के लिए ही बताया गया, तो सोलो के अलावा डुओ या स्क्वाड में करोगे तो नहीं हो सकता। बात करते हैं टीयर कौन सा होना चाहिए। दोस्तों एटलीस्ट आपका टीयर प्लेटिनम फाइव होना चाहिए। टीयर बोल दो, टायर बोल दो, जो भी आप बोलते हो, प्लेटिनम फाइव तो होना ही चाहिए। ऊपर डायमंड भी हो सकता है, एस, कॉन्करर जो भी हो सकता है, लेकिन आपका प्लेटिनम फाइव तो होना ही चाहिए। सर्वर की बात करें, देखो सर्वर में आप किसी में भी कंप्लीट कर सकते हो।
बहुत से लोग कंप्लीट करते हैं दोस्तों आपका यूरोप में भी, देन नॉर्थ अमेरिका में भी, और बहुत से लोग एशिया में भी कंप्लीट करते हैं। अगर मैं पर्सनली बताऊं तो आप एशिया में कंप्लीट करना, क्योंकि मैंने कितनी बार ये पाया है कि हम दूसरे सर्वर पर जब भी परफॉर्म करते हैं तो एक तो पिंग का प्रॉब्लम आता है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे सर्वर्स बैन है, इसके बाद भी हम वीपीएन लगा के खेलते हैं तो पिंग काफ़ी ज़्यादा हाई आता है। और दूसरा, अगर हम किसी और सर्वर पर जाके यूरोप पे खेलते हैं तो कितने बार क्या होता है, हम मिशन तो कंप्लीट कर लेते हैं लेकिन हमारा वहाँ पर नहीं दिखाता है। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि आपको दूसरे सर्वर से अच्छा है कि आप एटलीस्ट ट्राई करो एशिया सर्वर में खेलने के लिए, और मैं एशिया में ही प्रीफर करता हूँ, मैं भी खेलता हूँ। मैप की बात करें, दोनों ही मैप सबसे बेस्ट है, लेकिन मैं पर्सनली बताऊँ वेरेंगा में खेलना, क्योंकि वेरेंगा एक छोटा सा मैप है, आपको ज़्यादा डिफिकल्टीज नहीं आने वाली है। बाकी ये मैं आप पे डिपेंड करता है कि आप किस में खेलना चाहते हो, टोटली मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि वेरेंगा में खेलो, आपका टाइम भी सेव होगा। बात करते हैं टिप्स के बारे में, लेकिन टिप्स के बारे में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियरली बता देना चाहता हूँ। मैं आपको वही टिप्स बताऊंगा जो कि आपके यूज़फुल है, जो कि आपको यूज़ में आएंगे। मतलब आप जब भी गेम को परफॉर्म कर रहे होगे मिशन को अचीव करने के लिए, तो जो चीज़ें आपके काम की है वही टिप्स बताने वाला हूँ। फालतू की चीज़ें बता के आपका टाइम ज़ाया नहीं करने वाला हूँ। टिप नंबर वन की बात करते हैं, ध्यान से सुन लेना मेरे भाई, बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अगर नहीं समझ में आए वीडियो को दोबारा रिपीट करके देख लेना। टिप नंबर वन की बात करते हैं, देखो सर्वर रैंकिंग जो भी हमारी होती है, अपनी सर्वर रैंकिंग को पुश मत करो स्टार्टिंग में। मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको किस तरीके से। देखो क्या होता है कि जब भी हमारा सर्वर रीसेट होता है तो बहुत सारे जो भी हाई टीयर के बंदे होते हैं वो लो टीयर पे आ जाते हैं, जैसे कि डायमंड के, कॉन्करर के, सारे एस के, क्राउन के सब आ जाते हैं दोस्तों प्लेटिनम या गोल्ड पे। उस टाइम पे क्या होता है कि आपको वहाँ पे थोड़े दिन तक मैच नहीं खेलना है। इससे क्या होगा कि वो अपनी रैंकिंग को पुश करके वापस से ऊपर चले जाएंगे, एस क्राउन पे तो एटलीस्ट चले ही जाएंगे। और फिर जब आप पंद्रह दिन, बीस दिन या एक महीने के बाद खेलोगे तो आपको ज़्यादा अच्छे अच्छे प्लेयर्स नहीं मिलेंगे या मोस्ट प्रोबेबली आपको बॉट्स मिलेंगे, तो आप उनको ईजिली मार के इस अचीवमेंट को अचीव कर सकते हो। बस आपको बीच में एक आधे बार खेल लेना जिससे कि आपका प्लेटिनम फाइव हो जाए। तो प्लीज़ टिप नंबर वन को बहुत ध्यान से सुनो। अगर आपने टिप नंबर वन को ही फॉलो कर लिया तो आप इस अचीवमेंट को अचीव कर लोगे। आपको सर्वर रैंकिंग पुश नहीं करनी है, आपको एस, डायमंड या क्राउन इस पे नहीं जाना है किसी में भी, इवन मैं डुओ में भी नहीं जाना, स्क्वाड में भी नहीं जाना। अपनी इस आईडी से आपको प्लेटिनम फाइव से ऊपर नहीं जाना है और ज़्यादा मैचेस नहीं खेलना। अगर आपके अंदर चुल है तो आप अपनी दूसरी आईडी क्रिएट कर लो या अपने टीममेट के आईडी से खेल सकते हो। टिप नंबर टू की बात करते हैं। देखो मैंने ज़्यादातर पाया है, जहाँ तक मैं खेलता हूँ तो मैं मिड नाइट में खेलता हूँ या फिर अर्ली मॉर्निंग में खेलता हूँ, क्योंकि उस टाइम पे ज़्यादातर प्लेयर जो होते हैं वो सो जाते हैं या फिर बहुत से पेरेंट्स होते हैं जो कि किड्स होते हैं, जो बच्चे होते हैं वो खेल रहे होते हैं तो उनके पेरेंट्स उन्हें सुला देते हैं, तो उस टाइम पे वो सो रहे होते हैं तो हम ईजिली मतलब पुश कर सकते हैं या फिर हमारा ईजिली टाइटल हो सकता है। तो ऐसा मैंने पाया है कि आप मिड नाइट में खेलो या फिर अर्ली मॉर्निंग में खेलो। अगर आप स्टूडेंट हो तो मैं आपको नहीं बोलूँगा आप रात में खेलो, लेकिन हाँ आप सुबह में पाँच बजे छः बजे उठ के खेल सकते हो, क्योंकि यार इस टाइम पे उठ सकते हैं लोग और ये हमारे लिए हेल्पफुल भी होता है। तो टिप नंबर टू और टिप नंबर वन दोनों को ही देख लेना, तीसरे नंबर की बात करते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है मुझे। सी जैसा कि हम लोगों को पता है कि इस मिशन को, इस टाइटल को अचीव करने के लिए, इस पर्टिकुलर मिशन को अचीव करने के लिए हमें लास्ट एनिमी को व्हीकल की सहायता से मारना है। तो व्हीकल का राइट डिसीजन मतलब राइट व्हीकल को चूज़ करना, ये हमारे सबसे पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए कि हम सबसे परफेक्ट व्हीकल को डिसाइड करें। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, हम जिस भी व्हीकल को चूज़ करेंगे उसके बारे में हमें नॉलेज होनी चाहिए, थोड़ी बहुत जानकारी तो होनी चाहिए। लाइक वो बिना फ्यूल के भी ज़्यादा देर चल सकता है या नहीं चल सकता। अगर हम एनिमी को कुचलने जाते हैं, सपोज करो हम एनिमी के ऊपर कार चढ़ाते हैं या कुछ भी चढ़ाते हैं, तो वो एनिमी मर जाना चाहिए एक बार में। ऐसा ना हो कि ईजिली वो बस वो डैमेज खा जाए और उसके बाद बच जाए, उसके बाद वो ड्रिफ्ट खा जाए, स्लिप करने लग जाए। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि हम बहुत बार एनिमी के ऊपर गाड़ी चढ़ा तो देते हैं बट वो मरता नहीं है, बस डैमेज खाकर बच जाता है। तो ये डिसीजन मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि आपको किस तरीके से किस गाड़ी का डिसाइड करना है, आप किस पे परफेक्टली उसको हैंडल कर सकते हो, कैसे चला सकते हो, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन दूँ तो देखो मैं क्या करता हूँ कि ना मैं ज़्यादातर ट्राई करता हूँ कि बग्गी का यूज़ करना, लेकिन इससे कितने बार मैंने ये भी देखा है कि उसके ऊपर मैं चढ़ा तो देता हूँ बट डैमेज खा के वो बंदा बच जाता है। बट डोंट वरी, आपको लग रहा है वो काफ़ी डिफिकल्ट है, तो इस गेम के अंदर मैं व्हीकल का इस्तेमाल करूंगा और वो भी बग्गी से मार के मैं आपको दिखाने वाला हूँ। चलिए टिप नंबर थ्री के बाद हम टिप नंबर फोर के आगे बढ़ते हैं और टिप नंबर फोर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा कि हमें गेम के अंदर मिशन कंप्लीट करने के लिए व्हीकल की रिक्वायरमेंट तो है, तो हमें फ्यूल की भी रिक्वायरमेंट आने वाली है। तो इसलिए आपको बेहतर यही होगा कि जैसे ही आप लैंड करो तो आप ट्राई करो फाइंड करने की, तलाश करने की, यार आपको एक से दो फ्यूल टैंक तो मिल ही जाए और उसको आप अपने साथ में रख लो, ताकि अगर मान लो आप मिरांडो कवर करते हो या फिर आप यू ए जेड रखते हो अपने पास या कुछ भी रखते हो एक्स वाई जेड और आप उसको ट्रैवल कराते हो, तो इसके लिए आपको फ्यूल तो चाहिए ही होगा। तो फ्यूल के लिए आप स्टार्टिंग से ही ढूंढना शुरू कर दो। आपको बहुत से जगहों पर मिल सकता है, जैसे कि प्रोमोन्ट्री में मिल जाता है, ईस्ट पोर्ट में मिल जाता है। तो ऐसी जगहों पर लैंड करो और ढूंढने की कोशिश करो, आपको मिल जाएगा इजली। तो टिप नंबर फोर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए बात करते हैं टिप नंबर फाइव के बारे में। देखो इस चीज़ को एक्सेप्ट करना ही होगा आपको कि आप बार-बार गेम खेलते हो और कितने बार क्या होता है कि आपके फेवर में गेम नहीं आता। कितने बार ऐसा होगा कि जोन ओपन में नहीं बनेगा, जोन घरों में बन जाएगा और आप वहाँ एनिमी को नहीं मार पाओगे क्योंकि वो कवर में रहेगा। ईजी बात है, नॉर्मल सी चीज़ है, आईक्यू लगाने की तो जरूरत नहीं है इसमें, क्योंकि कवर में आप कैसे घुसा के गाड़ी को मार दोगे किसी को। या कितने बार यूँ हुआ कि जोन ओपन में तो बनेगा लेकिन पेड़ का कवर मिल जाएगा उसे, तो पेड़ की कवर में जाएगा। कितने बार ये होगा कि वो आपकी कार को ब्लास्ट कर देगा फायर करके, या कितने बार ये होगा कि आपको चलती गाड़ी में इतना मारेगा और आपको चलती गाड़ी से उतार देगा, कोई अच्छा प्लेयर आपके सामने आ गया तो। तो ऐसी बहुत सी कंडीशंस आपके सामने, बहुत सी प्रॉब्लम्स आएंगे, ऑब्स्टिकल्स आएंगे, तो आपको इस कंडीशन में पैनिक नहीं होना है, अपने आप को कोसना नहीं है कि आपने इतना मेहनत करा और लास्ट में जाके किसी ने आपको यूं ही मार दिया।
तो क्या करना है आपको इस समय पे, आपको अपने आप को मोटिवेट रखना है। और अगर मान के चलो आपने पाँच दस गेम ट्राई करना नहीं हो पा रहा है तो आप कोई बात नहीं, आप कुछ देर के लिए छोड़ दो, नॉर्मली गेम खेल लो और कभी ना कभी ये अचीवमेंट आपको एक्सीडेंटली बोल लो या कोइंसिडेंटली मिल जाएगा। आप इस चीज़ को नहीं भी करोगे तो भी मिल जाएगा। तो टिप नंबर फाइव में आपको मोराल डाउन नहीं करना है, इस वजह से मैंने बताया कि अपने मोराल को हमेशा ऊपर रखो और आप इस टाइटल को अचीव कर पाओगे। टिप नंबर सिक्स की बात करते हैं, last and combination of important tips बता रहा हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, मिक्स करके बता रहा हूँ, एक तरीके से खिचड़ी बना के आप सभी के लिए, ध्यान से सुन लेना। प्लीज़ आप हॉट ड्रॉप्स को अवॉइड करो, क्योंकि अगर आपने स्टार्टिंग में ही हॉट ड्रॉप कर लिया तो आपको ईजिली बंदे मार जाएंगे। एक से लड़ लोगे, दो से लड़ लोगे, तीन से लड़ लोगे, लेकिन कोई ना कोई मार जाएगा। सर्वाइव करना है आपको लास्ट तक, इसके लिए आपको फाइट्स को इग्नोर करना है। अगर बीच में कभी किसी से आपकी फाइट हो जाए और उससे आपको सर्वाइव करने के लिए बचना है तो आपको क्या करना होगा कि आपको अपने पास एस टू एल के रखना होगा एक सेकेंडरी वेपन की तरह। अगर आप बोलते हो कि मैं भाई एस टू एल के नहीं चलाता तो कोई भी शॉर्ट गन रख लो जो कि आपको सर्वाइव करा सके, क्योंकि आपको लास्ट तक तो बचना ही है। मेरी टिप आपने मानी और आप कहोगे कि मैंने भैया आपकी टिप मानी और मैं लड़ा भी नहीं, बट कोई ना कोई एनिमी तो आपके सामने एकदम से आ ही जाएगा। तो इसके लिए आपको एस ट्वेल्व के रखना है, बच जाओगे आप, ईजिली सर्वाइव कर पाओगे। और आपको एटलीस्ट ये ट्राई करना है कि आप एक जगह से दूसरे जगह ट्रैवल कर रहे हो तो व्हीकल का इस्तेमाल करो, पैदल मत जाना। अगर एनिमी की नज़र पड़ गई और अच्छा स्प्रे दे दिया तो आपका ख़त्म हो जाओगे, आपके पाँच मिनट दस मिनट की मेहनत बर्बाद हो जाएगी। व्हीकल का इस्तेमाल करो एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए। डोंट लूट एयर ड्रॉप्स। अगर आप एयर ड्रॉप्स लूटने जाओगे वहाँ पे बहुत सारे एनिमीज आ जाएंगे, आपको कोई भी इजीली मार देगा। आपसे पहले किसी ने लूट लिया और उसको मिल गई कोई अच्छी सी गन तो आपको इजीली पेल देगा। तो आपको एयर ड्रॉप्स नहीं लूटने। फिर भी अगर आपके अंदर खुजली है लूटने की तो ट्राई करो कि आप वहाँ पे क्या कर सकते हो, स्मोक कर सकते हो, उसके बाद लूटो। फिर भी लूटना हो तो स्मोक करके ही लूटना। पांचवी आपको इसी में एक और पांचवी टिप बता रहा हूँ, इसी के अंदर टिप नंबर सिक्स के अंदर पांचवा पॉइंट मान लो कि आपको सबसे ज़्यादा फर्स्ट एड किट रखनी है। पाँच से छः मेड किट रख लो, फर्स्ट एड किट रख लो, जो भी मिल रहा है आप रख लो, क्योंकि अगर आप बाहर से ट्रैवल करके आ रहे हो, जोन के बाहर से गाड़ी चढ़ाने की कोशिश करोगे तो आपको वो हेल्प करेंगी सर्वाइव कराने के लिए। अब मेरे अलावा जोन में एक मतलब दो बंदे बच रहे हैं, एक को तो सामने वाला मार देगा लेकिन एक बंदा बच रहा है। यहाँ पे देखो मैं इसको मारने की ट्राई कर रहा हूँ और जैसे ही इस जगह पे मर जाएगा तो एक एनिमी बचेगा और उस एक एनिमी को मैं मारूंगा किस तरीके से, व्हीकल का इस्तेमाल करके, बग्गी का इस्तेमाल करके। आपको भी इसी तरीके से करना है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप अभी तक भी वीडियो देख रहे हो, आई होप आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के अचीवमेंट, इसी तरीके के मिशंस की वीडियो के साथ में वापस। अगर आपको कोई भी कमेंट है, कुछ भी आप बताना चाहते हो, कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन आप सभी के लिए मैंने ओपन कर रखा है, आप वहां पे कमेंट कर सकते हो। कोई भी क्वेरी है तो वो भी आप मेरे से पूछ सकते हो। और भी ज़्यादा कनेक्ट रहने के लिए इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप मुझे मैसेज कर सकते हो। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।